अलो फ्रेंड्स, वेलकम तो दा चैनल आज इस चैनल के अनदर हम बात करेंगे राइस गंधिबग की तो राइस गंधिबग क्या है, पैस्ट राइस का June- राइस को उपर रहता है, मीन्स Lept orientation vericornis जो इसका बोटेनिकल नेम है लेपटोकोरिसा वेरिकोर मैस जो जो लोह गैंकल नीम के कोडिंग इसको लेठोकोरिसा बोला गया है राइस का अगर हम बटैनिकल नीम देखें तो औरियाजा, श्टैवा राइस के उपर यह डिपेंड रहता है राइस के उपर जो इसका होस्ट प्लांट है वो राइस है तो इसकी systematic position को हम देखते हैं, kingdom है, animalia, phylum, arthropoda, subphylum, mandibulata, because it has its mouth parts, sucking and pursing type, super class, hexapoda, class, insecta, order, और family, जो इसका order है, वो hemipatera है, family, coridate, genus and species तो आप जानते ही हैं, leptocorisa, vericornis, genus और species के निचे underline जरूर करेंगे, because we can't write in italics, तो पहले इसका description के बारे में discuss करते हैं, अगर हम इसका description देखें, तो ये all over India के अंदर ही पाया जाकता है, all over India के अंदर हमारे जो rice grow होते हैं, लगबग 75% rice grow होते हैं इंडिया के अंदर, तो all over India के अंदर, जो leptocorisa, vericornis है, वो पाया जाकता है, host plant है इसके, अलावा rice के, mean rice को छोड़ कर और भी host plant है, इसके millet, mean rice के आसपास खेती की जाती है, उसके उपर भी ये रहना start कर देता है, और उनको as a host plant use करता है, तो इसके अंदर आएंगे rice, millet, जवार, maize, बाजरा, sugarcane, और other, जो wild grass है, वो भी हो सकती है, सो इसका अगर हम journal appearance देखते हैं, length, normally जो adult form के अंदर पाया जाएगा, उसकी length 20 mm की होगी, light and brown color होगा इसका, long legs होगी, और इसके जो antenna होगे, वो jointed form के अंदर पाया जाएगा, निम्फ जो होगा, इसका smaller होता है, अडल्ट से, mostly कई जो species हैं, उनके निम्फ larger मिलते हैं, अडल्ट से, तो अडल्ट की जो shape है, वो बाद में छोटी हो जाती है, पर इसके case के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, जो निम्फ है, वो smaller है, habit, active होगा यह, during morning and during evening time के अंदर, evening hours और morning time के अंदर जो इसकी activity है, वो ज्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि यह थंडे time के अंदर ही, low temperature के उपर ज्यादा active होता है, तो अडल्ट है, उसके अंदर से, unpleasant smell होगी, जिसके काण, इसका नाम क्या पड़ा है, गंदी बग, और जो unpleasant smell है, वो थोरे से cavity देती है, reproduction होगी इसकी, July to November के मन्त के अंदर, और ठंड के महिनों के अंदर यह hibernate कर लेता है, ज्यादा ठंड के अंदर यह अपने आपको hibernate कर लेगा, only normal temperature के अंदर यह active रहता है, morning and evening time में यह active रहेगा, बट hibernate कर लेगा, जो winter time आएगा उसके अंदर, December to February तक यह अपने आपको hibernate करके रखता है, जो इसकी life cycle है, life cycle 4 to 5 week के अंदर complete हो जाएगी, mean life cycle completed in 4 to 5 weeks and give 5 brood in a season, means जो life cycle है, इसकी बहुत ही छोटी है और एक season के अंदर यह 5 brood produce कर सकता है, तो adult form के अंदर होंगे, जो brood है, वो adult form of lepto-corrhiza को बोला गया है, तो इसकी life cycle को हम देखते हैं, तो friend discuss करते हैं, life cycle of lepto-corrhiza varicornis, lepto-corrhiza varicornis की जो life cycle है, वो 3 stages की life cycle है, mean incomplete metamorphosis भी बोल सकते हैं हम इसको, अगर complete metamorphosis होता तो यहाँ पे 4 stages होती, तो जो lepto-corrhiza varicornis की adult, जो आपको form है, वो कुछ इस तरीके की दिखेगी, तो इसके जो eggs हैं, वो इस form में होंगे, बिल्कुल smaller होंगी, और एक जो rice का leaf होगा, उसके उपर यह line के अंदर egg देगा, 3 lines बना देगा, जिसके अंदर 10 eggs भी हो सकते हैं, 8 eggs भी हो सकते हैं, एक line के अंदर, तो यह group of eggs produce करता है, जिसके अंदर 24 to 30 eggs होंगे, इन 3 rows, 3 rows के अंदर यह egg देगा, adult, और उसके बाद जो egg है, incubation period के अंदर जाएंगे, 5 to 8 days के लिए, incubation period के अंदर यह egg change हो जाएंगे, in the form of nymph, निम्फ है, वो crop के उपर, अपना crop को damage करना start कर देता है, और जो nymph का color होगा, वो pale green होगा, और निम्फ होगा, बिल्कुल small हो, ठीक है, तो इसके जो legs होंगी, वो smaller होंगी, और धीरी-धीरी legs long होनी start हो जाएंगी, और बाद में आप adult के अंदर देख सकते हैं, इसकी legs है, काफी long है, molting start हो जाएगी, अब निम्फ के अंदर, 15 to 18 days तक molting रहेगी, और molting के बाद, जो adult form के अंदर आ जाएगा, adult form कैसी होगी, आपको मैंने general appearance के अंदर बता दिया है, कि जो general appearance है, इसके bad smell देगा और brown color का होता है, mostly, so 35 days का इसका life span होगा, और life span के बाद इसकी death हो जाती है, mostly, एग है, एग का थोड़ा सा description कर लेते हैं, एग कैसे होंगी, 1m long होंगी, लगबग, all shape के अंदर मिलेंगी, black हो सकते हैं, और flat भी हो सकते हैं, और एग बाद में, 5-8 days के अंदर इसके देरे-देरे, निम्फ के अंदर स्टार्ट होगी, निम्फ बन जाएगा, निम्फ से adult, और इस form के अंदर इसकी जो life cycle है, वो चलती रखती है, तो ये थी life cycle, lacto-corrhisa, vericornis, और आगे हम इसके देखते हैं, कि ये crop को damage किस तरीके से करता है, तो friends, मैं पहले बता चुका हूँ कि जो इसके crop damaging stage है, वो निम्फ एड़ल्ट दुनों है, तो main damaging, जो crop को damage करने वाली stage है, वो दुनों आजेंगी, निम्फ एड़ल्ट, और दुनों के दुनों जो form है, निम्फ एड़ल्ट, ये दुनों क्या करेंगी, बहुत जो है, cell के अंदर से cell shape को शक करने का काम करेंगी, मैं उनके अंदर से cell shape होगा, उसको ये drink कर लेंगी, पी लेंगी, और उस cell को श्रिंक कर देंगी, मैं उस cell की क्या होजागी, डेथ होजागी वहाँ पर, जब ग्रेन बनने लगते हैं, राइस के अंदर, तो उनके अंदर से ये cell shape को शक कर लेते हैं, और उसके बाद, जहां से वो damage हो चुकी है, उसके उपर फिर black sport आना स्टार्ट हो जाती हैं, फंगस के, और बिलकुल वो crop को damage करना स्टार्ट कर जाते हैं, तो इस case के according, जो हमारे इंडिया के अंदर दिखा जाए, तो 40% crop affect करती है, और अगर ज़्यादा ही फैल जाए, तो वहाँ पे 60% तक भी हो सकता है, ठीक है, तो 40% तो आप देखी सकते हैं, कि 40% crop बहुँ ज़्यादा होती है, 50% के लगबगी होगी, mean 50-50 crop खराब कर देती है, अगर ये एक बार किसी भी field के अंदर आ जाए, तो हम इसको control किस तरीके से कर सकते हैं, तो control करने के इसके दो method है, एक तो mechanical method है और दूसरा chemical method है, भिक है, mechanical control हम इसको किस तरीके से करेंगे, तो mechanical control के अंदर हम देखेंगे, जो paddy हम grow कर रहे हैं, उसके आसपास किसी भी तरीके कि कोई wild grass ना हो, उसके राओं, ठीक है और दूसरा such varieties of grown which seed come out later from the set मीन ऐसी variety हम grow करें चावल की जिससे जो seed है seed के अंदर से जो plant grow होके आना है वो थोड़ा late आए ठीक है तो उससे भी हम इसको protect कर सकते हैं next के अंदर अगर हम insect को देखें insects should be caught by light traps तो insect को हम पकड़ सकते हैं light trap के थो इनको kill कर सकते हैं ये तो थे हमारे mechanical method chemical control की अगर हम बात करें तो chemical control के अंदर आ जाएगा rice का जो plant है वो mean field के अंदर ही गरो उतता है काफी जो profile है तो उसके अंदर एकड के हिसाब से हमी एक mean एक एकड जमीन के अंदर हमी 0.25% BHC या 5% mellithion डालने चाहिए जिससे हम leptocoresa varicornis को control कर सकते हैं दूसरी बात जो leaves होते हैं इसके leaves के ओपर अगर हमें egg मिलते हैं तो हम उन egg को collect कर लें collect करने के बाद या तो हम उनको burn कर दें burn करने अगर हम उनको burn नहीं करते हैं तो उसको kerosene oil के अंदर dip कर सकते हैं जिससे वो kill हो जाएंगे या damage हो जाएंगे पूरी तरिक्या से तो ये थी life cycle of leptocoresa varicornis जो की rice का एक pest है जो rice को खराब कर देता है तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी तो like and subscribe जरूर करें